हलो एप्रिवान वेलकम टिस्यों की सादू दोस्तों आप सब लोगों में मेरे वीडियो में ये बैंडराउन देखा ही होगा ये पेंट गेंड कुछ नहीं है बलकि वालपेपर है ये वालपेपर लगा के दो साल हुआ कुछ खराब नहीं हुआ हमने हमारा लीविंग एरिया में वालपेपर लगाया है वालपेपर लगाते पर थोड़ा किप्स में लीती आज वो ही मैं आज आपसे शेयर करहा है फ्रेंच हमारा लीविंग एरिया पहले ऐसा था बिलकुल खाली था घर का पूरा इंटिरियर होने के बाद लास्ट में वाल पेपर लगाते है हमारा लिविंग एरिया में वाल पेपर लगाने के लिए हमें ऐसा फाइव रोल्स पड़ा वॉल पेपर नॉर्मल पेपर से थोड़ा थिक रहता है और पेपर के उपर ही ऐसा डिजान रहता है इसे हम थोड़ा वेट कपडे से पोच सकते हैं वॉल पेपर लगाने के लिए अलग सा ऐसा ड्राई वाला गं आता है उसे पानी में मिलाके मिक्चर तायर करके बाद में वॉल पेपर के उपर लगाते है वॉल पेपर रोल को ऐसा फ्लोर पर पहले रखके इसका डिजाइन सेट करते है पहले सभी रोल्स के उपर ऐसा गंप स्प्रेड करके फोर्ड करके रखते है वाल पेपर अलग-अलग क्वालिटी का रहता है क्वालिटी के उपर प्राइस भी थोड़ा जादा कम रहता है क्वालिटी का रहता है दिवार पर वाल पेपर को ऐसा डिरेक्ट लगा के एक्स्ट्रा वाल पेपर जो रहता है उसे कट करते है तर वाल पेपरंड़ जने पेपर सुवड़ा पेपर है है रहता है प्रेंड्स जिसेने भी अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राब नहीं किया है तो प्लीज कीजिए साथ में जो बेल लाइकन रहता है उसे प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो इस मिलती हूँ तब तक के लिए stay connected